हाथ तो माध का वीडियो आपने देख लिया होगा माध का वीडियो आपने देखा होगा तो अब माधिका भी पढ़ लीजिए बीक आप पार्ट बन की जितने वच्चे हैं उनको यह पढ़ना बहुत जोरी है क्योंकि 20 प्लस माध कोशन माध माधिका और बहुत लोग से पू चाहिए और कुछ नहीं करना है कि чувственно कि अगर आप देके तो समस्य ने हम नहीं देख है तो समस्य तो है आपके लिए आसण चीजें 30 मिश्किल हो जाती है अगर आपका ध्यान भटका तो ग्यान नहीं होगा चलिए तो भै शुूराद करते हैं आच कि पर माधिका निकालना माधिका निकालने के लिए छोट छोटी बातों को मैं बता दे रहा हूं io जए एक चोकी से जगह में आपको माधिका पूरासु डूंगा एक चोटी से जगह में माधिका मतलब क्या हुआताहे मीढियर मानन का मतलब क्या हुआताहे बीच्वाला ममालों कि अगर मैं क्लाइए141 थैसी में कमईती जगा विच नहीं देखा कुछ लिखता है है अन-पलस करके क्या लिखता है नहीं लिखता है समझ मुशु क्रें लिखना आता है कि आपको अमालूत है कि एका मतलब क्या है कांटिंग पद फार जैक है तो यहां पर अगर आप प्द को करीएगा सब्सक्राइब कि हमारा क्यामापद एंसर होगा बीच में क्यामापद होगा तो इसके लिए अगर ये बिशम है ये पद आपका बिशम हो गया है तो आपको कुछ नहीं करना है आपका जो एंसर होगा एं प्लस वन अपॉन टूमा पद टूमा पद है पता है ये अंसर नहीं है ये पद तो एणिचने आपकर उन्पास एक पद चार भागे दो, मतलब दो मापद, ये दूसरे पद पर जो एंसर होगा, जो संख्या होगा, दो चार, ये देखो, ये चार आपका एंसर, चीक है, M का वैलू 4, लेकिन आपका होगी, सर, कोई डेटा ऐसर दे दे, जिसमें पद हमारा सम हो जाए, सम का मतलब 2, 4, 6, इसे में ल पर एक इधर से, फिर एक इधर से, दो कटा, चार कटा, चार कटा, छे कटा, बीच में क्या परचा, कुछ नहीं, तो simply अगर आप सोचे, तो बीच में वो संख्या है, जो इन दोनों के बीच में, दोनों को जोर के दो से डिवाट कर दीजए, ठिक है, अगर आप ऐसे ले ज ठीक है प्लस में n भागे 2 पलस एक मापद है और दोनों पद को जोड़ कर दो से दिवाट करते हैं ठीक है वज नहीं समझें कि इतनी पद है 4 है तो 4 भागे 2 का मतलब दो मापद है और 4 भागे 2 पलस 1 का मतलब 3 मापद भागे 2 अब देखो दूसरे पत पर क्या है चार है और तब 4 पलश छे भागे तो ये बात मैं आपको बता चुका हूं नहीं पताया था एसी हो न यह लिए नहींगा वह starch पोछलो नहीं हरक्ण को Sum Genau कि इस सबसे पहले बीचवाली संश्थिया निकालने के लिए को अरौही करम में सजाना परेगा अगर data इधा उधर है तो आपको यह नहीं समझ में आएगा कि बीच में कौन है और अंत में कौन है समझ में नहीं आएगा इसलिए बीच वाली संख्या का पता करना बहुत जोड़ी है चले तो सबसे पहले आरोही करम में इस data को सजाएगे यह यह देटा आरोही करम में जब स चौवन रहा सबसे चुटा उसके बाद उसके बाद उसके बाद चौवन के बाद यह उनसट रहा उनसट के बाद यह उनसट के बाद यह उनसट के बाद यह उनसट के बाद यह चौनसट रहा चौनसट के बाद यह सरसट रहा सरसट के बाद सत्तर रहा सतरे खतर बहतरी बा नौ वह कुछ छूट गया क्या एक दो तीन चार पांच छे शाथ आठ नौ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस यहां दस हो रहा है देखिए उपर में कोई डेटा तो छूट गया चौबन है 69 अच्छा यह अर्सट छूट गया तेखिए आप अब कर लें तो आपके पास जो पद की संक्या वो दस है अब आशे बीच में नहीं बता कर सकते हैं ऐसे तो आप छाट लिजी कोई दिक्कत नहीं आप इसे आपको पता करना है बीच में करमा पद होगा कौन सा पद होगा तो इसे कर सकते हैं कर सकते हैं एन भागे दुमापद कि मतलब क्या करना है एन भागे 2 का मतलब कितना हो गया दस भागे 2 प्लूष। दो पलस एक ठीक है ये अंसर नहीं है ये पद बता रहा है आपको मैं बार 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 बता रहा हूं कि ये पद बता रहा है एंसर मत माल ले ना इसको तो यह जाएगा पांच पांच प्रस एक मतलब पांच मांपद और छठा पद पांच मांपद पांच मांपद पांच मा सकते हो पाँशमा पत किया देखो एक दो तीन चार पाँच ही रहा पाँशमा पत है 70 पलस 72 भागे दो 142 मतलब 71 अगर यहीं पर कोई एक संख्या बढ़ा देता मतलब यह बिरानवे कर देगा तो आप यह हो गया कर लोगे कि यह है तो एक तो यह सुत्रियात कर लेजी एक यह सुत्रियात कर लेजी विशम रहेगा तो यह बहुत बहुत पेसिक चीज़े अब आपको अगर मैं कोशन बताता हूँ अब देखिए इस टाप का अगर आपके पर डेटा हो वहाँ तो सीधे सीधे था कि वो एक बार आया वो एक बार आया वो एक बार आया लेकिन इस वार यह एक कुछ डेटा दिया हुआ सब्सक्राइब को ए判क अबेदेंद T रहे चार टेने भार यह चार को शला है अशा है आपको एसा नहीं है यह एक बार थो लिए भार है तो इसको 18 बार कांट करो सब्सक्राइब करो इसको तो पच्पन बार लिखो, मतलब सब को इतनी बार लिखो, सर ऐसे तो बहुत मुश्किल है, हम लिख नहीं पाएंगे, बिल्कुल हम भी नहीं लिख पाएंगे, आप क्या, हम भी नहीं लिख पाएंगे, तो हम कर क्या सकते हैं, तो हम यह काउंट कर सकते हैं, कि यह total हमारा सी क तना है मतलब ये टुटल जो किसे सबंगे इसको फेरिकंशिक कई ए Быरा तक यह हम कर सकते हैं नहीं हम वह इसमें हमारा वह यह 35 को एसे नहीं पता सकता यह बीच में को नहीं क्योंकि यह सहीदी स्वारा है यह 41 वारा है कैसे पता करोगे इसके लिए अगर आपको बारंबारता दिया रहें चर्मान के साथ साथ तो आप छोटा शेक टेवल बना लेना solution में बना लेना आपको बनाना परेगा next का वैलु लिखना मतलब जो आपको दिया रहे हैं डेटा वो कशना is wife कि अशक्के बाद एक और वैलो लिखना जिसको kumulative frequency करते मतलब इसको जोड़ते होचाएंगे जोड़ते हो जाएंगे, आपने इसको तेंतर भी पर रखा, तेंतर वाले बच्चे भी अगर कोई देख रहे हैं तो देखें, आपके लिए भी उपे होगी है, चीजें समझ में आएगी, ठीक है, समझ रहे हैं, ये अक्ते वले होने बना लिया, अब हमारे पास जो डेटा है वो एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है, छे है, साथ है, आठ है, नौफ, पैशले कोईशन में बूर्श सिंपल था, इस कोईशन में इतनी बार आ गए यही समझ से खरा कर दिया है, ये अतनी बार आ गए है, तो गुरू जी हम बनाएंगे कैसे, ठीक है बढ़ी, तो अर यह 62 हो गया, फिर यह 48 हो गया, फिर यह 27 हो गया, फिर यह 10 हो गया, फिर यह 27 हो किसे ना पंट जाएए गगा, फिर जोरेद ना पनते हो 15 हो गया गच21 005 ग आघकएaba ती हो जाएगा 96, 96 में इतना जोड दीजिए, 4 देजिएगा 100 हो जाएगा, 151, ठीक है भाई, 151 में इसको जोड़िए, 213, 213 में आप 45 जोड दीजिए, 8, 3, 11, 16, 261 में 27 जोड़ी, 8, 288, 288 में 10 जोड़ी है, 299, 299, देख लो, बाई, टोटल कितने होगे, 299, ये टोटल 299 है, ठीक है, आप इसको भी जोड़ो, ऐसे भी जोड़ोगे, टोटल F आपको हो जाएगा, 299, मतलब आपके पास एक दू नहीं है, ये एक दू कुल मिलाकर, 299 टाइम आये हैं, अब इसमें आपका विशम है, टोटल काउंटिंग ठीक है, ठीक है, टोटल, अगर फ्रिक्वेंसी दिया रहे है, तो CF निकालना का पसरी, आप निकाल लेना, यहां से ये पता चल जाएगा, ठीक है, आइसको भी जोड़ोगे देख लेना, तो टोटल फ्रिक्वेंसी जो आपको N का वैलू आया, वो 299, आप इसको N भी कह सकत करना कुछ नहीं है, बीच में कुण सा पत है, यह पता देगा, कैसे पता करेंगे, N भागे, N भागे, N भागे, N भागे, 302, मतलब लेकिन आप गौर शे देखो, कि गुरु जी यहां पर तो देर्श्मा पत तो है यह नी, एक सो एकावन है, तो चलो ठीक है, एक स्कावन ह करें डेरसो नहीं है तो ढर से माधिज़ने से अपनाएं से सामने ये हमारा है इसमें सोच और वह वतली है आप तो अनुखन कोह से अलगत का और कह रहा है। एक पर यह ऐा पार डेत लाट है यहां पर actual data नहीं है 0-10 है, 10-20, 23-40, 40-50, 50-60 इसमें कैसे पता करेंगे कि बीच में कोई है इसके लिए एक छोटा शुत्र आपको याद रखना ही पढ़ेगा इसके लिए एक शुत्र यह है कि M बराबर L1 प्लस N अपॉन 2 मानस C ठीक है और अपॉन में ठीक है अब बोने L2 मानस L1 ठीक है बज़े तो हमारा जो शुत्र है वो M इसकल टू L1 प्लस N अपॉन 2 और मानस C अब सरी यह है क्या चुलिए तो इसको मैं समझाऊंगा आप पहले समाझ लो कोशन को फिर उसके बाद इस पर आएंगे अपके पास अगर डेटा इस रूप में हो वहाँ तो C F निकाले C F यहां मी निकालेंगे अगर डेटा सिंपल है तो वही हमारा एंसर है अब इस रेंज में एंसर है तो इसमें हम कैसे पता दे कि इसमें 30 और चालिस के बीच में कשה एंसर है 303 440 के बीच में 30 पैस 30,1 बी हो सकता है 30.2 बी हो सकता है 30.5 बी हो सकता है कुछ हो सकता है तो इसके लिए इस सुतर अप लाई करेंगे अगर आपको क्लास इंटरवल दिया रहे इस टैप का ठेक वर गंतराल दिया रहे तो आपको इस सुतर से कुशन बनाने थुरा साइस को याद कर लीजिए अब है कुछ नहीं है अब अब द्यांन से देखें तो मैं इस data को सबसे पहले एरंस करता हो data को अराज करने के लिए आपको एक किया कष़ाते हैं मतलब किलासमी से का इंटरवा एक कर लए कर लोगे ता आपको सारी चीजी याद हो जाएंगे देरे देरे ठीक है भाई समझ रहे हैं कि अब है इतने नादान तो अब हैं नहीं हमको भी पता है जिरो से दस ये जिरो से दस होगा दस से बीश होगा बीश से तीस होगा तीस से चालेस होगा चालेस से पचास होगा पचास से साथ होगा ठीक है ये बारा हो जाएगा ये ठार हो जाएगा ये सताइस हो जाएगा बीश हो जाएगा शत्रा हो जाएगा और अच्छी हो जाएगा अब कोगे सर इसी को माल लीजिए ना एंसर हमारा है बीचे में काउंट कर लीजिए कैसी करेंगे यह तो बहुत सारा डिटा है यह क्लास जो है यह 27 बारा है यह 27 बारा है किसको माल ले तो पहले हम जोड लेते हैं अगर हम इसको जोड़ेंगे बाबु 12 से उपर कुछ नहीं तो बारह ही होगा अठारे के उपर बारह है तो बारह और अठारफा तीज हो जायगा 27 के उपर यह दोनों जोड़ेंगे तो सटारवन हो जाएगा बीच के उपर सटावन हो गया टॉटल जिसको जोड़ देंगे 27 हो जाएगा साध दून Иule 24 जोड़ा से 5000 होजाएगा 94 और ये 6 जोर देंगे तो 100 हो जाएगा मतलब ये जो टोटल आपका N है टोटल जो N है वो 100 काउंटिंग आपकी ये जो बारम बारता वर्ग दिया है इसके टोटल की काउंटिंग 100 आगे और यह हमको यहाँ भी एंसर आया है तो सरी ये क्यों निकालेंगे इसको निकालने का रीजन है अभी तुरन समझ मैं आपको सबसे पहले आपको ढूणना है N भागे 2 मतलब वो पद ढूणना है वो वर्ग ढूणना है जो बीच में तो N भागे 2 ढूणना है पचास माँ पद न होगा तो उससे आगे का पद लो देखो सरी अप में ढूणना है ढूणना कहा है? सरी अप में इधर से नहीं ढूणना है इधर से भी ढूणना है तुमको जोरना ही पड़ेगा यह 12 जोर लिए 12 के बाद 18 जोरे तो तो 50 हमको मिला नहीं सरी टोटल जोर के हम रखें मतलब पीछे से जोरते हुए आए हैं इसलिए हमको पता है कि यह संतावन यहां से शुरू हो गया ठीक है ना? यहां तक 30 हो गया यहां तक संतावन हो गया तो 50 तो दिखा है नहीं पचास है का तो 30 के बाद 57 से पहले मतलब इसी वर्ग में तो आपका जो मादिका वर्ग हो गया यह हो गया और आप जब कुर्शन बनाएंगे इसको थोटा से अंडरलाइन कर लेंगे इस तरीके से यह लेकिन जिस मादिका वर्ग में आपने इसको ढूंड रहा है ठीक है तो आपको पता है कि आपको पिछे एक आगे लेना है तो यह तीस को दीम के रूप में लेना है ध्यान से समझे भूंडा आपने कि綪्ष्प M raise यहाई आपका मादी का बर्ग है और यह आपका मादी का बर्ग लेकर आएगा लेकिन यह कमलेटिव फेक्षे सी इससे पिछे वाला है यह इना से तो है यह वह डाइएब न कर ढम का मतलब यह ल्रुपी यह फ्यासी गफब लीकेंट है त्ल-ख बर्ग है vai ide 28 مت silic जिससे हम धूंडे हैं उससे जस्ट पीछे वाला, यह है C, ठीक है भाई, तो इस C को हम उठा लेंगे, तो अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग करते हैं, इस रूल पर एड़ कर देते हैं, दिखा देते हैं, M बराबर L1, L1 कितना है, L1 यह रहा, यह है न, 20, 20, 20, एन भ C का है, C हो जाएगा, 30, जस्ट पीछे वाला, अपोन F, F का वेलू कितने, 27, और L2 मैनस L1, मतलब दोनों के बीच का अंतर, तो यह तो यहां लिख दो, यह तुमको समझ में आ गए, तो इसे रिएक लिख सकते हैं, इसी को हम कहीं कहीं जग बर शुन, आई की रूप में दे इस सबसे हम को कोई मतलब नहीं, बीच में है नहीं तो हमारा अंसर थोड़ी होगा भाई, इसको तो इग्नोर कर डाला, यह 20 हो गया, यह 27 हो गया, और यह 10 हो गया, ठीक है जी, अब हमारे लिए थोरा सा कैलकुलेशन मुश्किल हो जाएगा, यह 20 हो जाएगा, यह 200 हो यहां तक समझ गया है, यह 27 है, नहीं दिख रहा होगा तो यहां लिखते रहा, तो दोनों को जोड़ दीजिएगा, 740 हो जाएगा, अब हमें 27 है, चीक है, अब 740 को 27 से डिवाइट करना है, चलो, 740 को 27 से डिवाइट करते हैं, 27 तुना चौबन, 0, 2, 0, 27, तो यह 81 है, अब तुना ठारा, चार बार, शिक्स टाइम में लग जाना चाहिए, 8, 7, 56, 7, 7, 7, 7, 49, 7, 9, 14, 14, 18, ठीक है न, यह है गार, ठीक है, 0, तो 27 सम्थिंग कुछ आएगा, अब लिखते न, अपने से कल्कुलेट करके, ठीक है, तो तो करी सकते हो, यह आपका ऐसर आएगा, ठीक है, तो 27 एक सो है, तो चार बार में लंसम कर जागा, 4, 2, 8, 7, 4, 25, अब फॉर टाइम में कर जागा, 27 सम्थ चार करके, ऐसा कुछ आएगा, जब एक और कल्कुलेशन आपको भी करना है, ठीक है, बस ध्यान यह रखना है, एक तो यह शुत्रियाद रखना है, और वो जो एन वला बताया है, उसमें जादे चकर में मिल्कुल नहीं पढ़ना है, दो नमर का कुछन पूछेगा, एक नमर का, तो सिधे आप इधा सिधा से काउंट कर देना, अगर बीच में जो बच रहा है, वो ले लेना है, और नहीं बीच में बच रहा है, सिंगल संख्या कर रहेगा, तो नहीं बीच में बच रहा है, तो आपको करना कुछ नहीं है, और जो बीच में दूगों बच र यहां जो टोटल करते हुए आए हो लास्ट तक यहीं न टोटल होगा यह उठा लो तो एन भागे दो कर लो यह पचास हो गया आपको मिला नहीं से लिए संतावन को हमने माधिका वर्ग माना ठीक है उसे जश्ट आगे मिल जाए तो ठीक है नहीं तो उसे जश्ट आगे जीमा है जो आपका फ्रिक्वेंस यह घ्लास इंटर और फ्रिक्वेंसि में अप सताइसी हो गया इस तरीके से आपको करना भाई अब यहां सुत्र पे सिफ रखते ना एक टो यह सुत्र याद रहे और टेवल में कैसे डीनोट करते हैं फाइंड आउट करते हैं वह याद र फिर वीडियो अच्छा लगए तो आप लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों तक शेयर करीजिए जो रही है इता तो आप करी सकते हैं हमारे लिए नेक्स वीडियो में बाबाए